श्रोताओं नमस्कार, मैं निशा नैयर हमारे इस कार्यक्रम भारत विकास डायरी में आपका स्वागत करती हूँ। श्रोताओं, इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको छत्तीसगढ़ के विभिन्न संसदीय क्षेत्रों के बारे में जानकारी देंगे। इस कार्यक्रम में आज हम आपको ले चलेंगे रायपुर संसदीय क्षेत्र। रायपुर संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत नौ विधानसभा क्षेत्र आते हैं। इस संसदीय क्षेत्र में ताजा आंकड़ों के अनुसार तेईस लाख उनसठ हजार से अधिक मतदाता हैं। इनमें से ग्यारह लाख उन्यासी हजार तीन सौ पंद्रह पुरुष मतदाता और ग्यारह लाख उन्यासी हजार छह सौ इक्यासी महिला मतदाता हैं। यदि आयु वर्ग के हिसाब से बात करें तो 18 से 19 आयु वर्ग की मतदाताओं की संख्या लगभग उनचास हजार है। वहीं इस क्षेत्र में 80 से निन्यानवे वर्ष आयु के करीब सत्ताईस हजार मतदाता हैं और 100 से 120 वर्ष आयु के करीब 344 मतदाता शामिल हैं। वर्ष 2019 में हुए पिछले चुनाव में इस संसदीय क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी सुनील सोनी ने जीत हासिल की थी। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमोद दुबे को तीन लाख अड़तालीस हजार से अधिक मतों से हराया था। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को 60 प्रतिशत और कांग्रेस को करीब 35 प्रतिशत मत प्राप्त हुए थे। पिछले चुनाव में रायपुर लोकसभा क्षेत्र से कुल 25 उम्मीदवार मैदान में थे, जिनमें दो महिला उम्मीदवार थीं। इस चुनाव में रायपुर संसदीय क्षेत्र में इक्कीस लाख ग्यारह हजार एक सौ चार मतदाता थे, जिनमें से तेरह लाख इक्यानवे हजार नौ सौ अंठावन मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया था। इस तरह से पिछले लोकसभा चुनाव में रायपुर संसदीय क्षेत्र में छियासठ प्रतिशत मतदान दर्ज किया गया था। सबसे अधिक मतदान रायपुर ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र में हुआ था, जबकि सबसे कम रायपुर उत्तर विधानसभा क्षेत्र में दर्ज किया गया था। पिछले लोकसभा चुनाव में रायपुर लोकसभा क्षेत्र में कुल दो हजार एक सौ तिरपन मतदान केंद्र स्थापित किए गए थे। श्रोताओं, बीते पांच सालों के दौरान रायपुर संसदीय क्षेत्र में केंद्र सरकार की विभिन्न योजनाओं का काफी लाभ लोगों को मिला है। प्रधानमंत्री आवास योजना, गरीब अन्न कल्याण योजना, किसान सम्मान निधि योजना, आयुष्मान भारत योजना का लाभ भी बड़ी संख्या में लोगों को मिला है। रायपुर संसदीय क्षेत्र से सांसद सुनील सोनी ने बताया कि सांसद के रूप में बीते पांच वर्षों के कार्यकाल के दौरान इस लोकसभा क्षेत्र में विकास के अनेक कार्य हुए हैं।
मैं सुनील सोनी, सांसद रायपुर बोल रहा हूं। पांच साल में दो ढाई साल जो है वो हमारा कोरोना में चल दिया था। उसके बावजूद जो है आज रायपुर लोकसभा के अंदर में छोटे से छोटा रेलवे स्टेशन भी हो है तो सारे के सारे रेलवे स्टेशन को मैंने अमृत भारत के अंदर में जुड़वा दिया, जो आने वाले समय में अपग्रेड होगा। रायपुर का रेल रेलवे स्टेशन एयरपोर्ट से भी बेहतर आपको मिलने वाला है, जहां साढ़े चार सौ करोड़ रुपया खर्च होना है। आठ सौ करोड़ रुपया जो है वो मैंने जो है रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लाया, जिसके अंदर में अब ऐसा कोई भी रेल मार्ग नहीं बचेगा जहां पर फ्लाईओवर या अंडरब्रिज न हो। उसके अलावा सीआरएफ के अंदर में लगभग 400 करोड़ से अधिक पैसा जो है उसके अंदर में हमने लाया। तो कई सड़कें बन गई हैं, लगभग डेढ़ सौ करोड़ की सड़क भाटापारा के अंदर सीआरएफ के अंदर में पूर्णता की ओर है वो, और अनेक जो है वो सड़कों का निर्माण चल रहा है। आने वाले समय में रायपुर से बलौदा बाजार जो है अब फोर लेन में शामिल हो गया। पहले मैंने इसको सात मीटर से दस मीटर में शामिल करवाया था, लेकिन अभी के बजट में वो फोर लेन में शामिल हो गया है। उस आने वाले समय में एक घंटे में जो है वो बलौदा बाजार आदमी रायपुर से पहुंच जाएगा। तो ऐसी अनेक योजनाएं, सरोना रेलवे स्टेशन को जो है एम्स के साथ में जोड़ दिया। पहले एम्स जाने के लिए ढाई किलोमीटर लगता था, अब अब एम्स जाने के लिए मात्र 242 मीटर चलना है। रेल इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके अलावा व्यापारियों के लिए जो है आयकर ट्रिब्यूनल यहाँ पे स्थापित कर दिया, जिसका लोकार्पण जो है कैबिनेट मंत्री भारत सरकार रिजिजू जी और एसपी सिंह बघेल राज्य मंत्री दोनों आकर उसका उद्घाटन कर दिए थे। अभी हम टाटीबंध फ्लाईओवर का भी हम बहुत जल्दी जो है आ, मैं कोशिश कर रहा हूं चुनाव आचार संहिता के पहले उसका लोकार्पण हो जाए, वो काम हो जाएगा। एम्स के अंदर में सौ क्रिटिकल अस्पताल का स्वीकृत भी हो गया, उसका भूमि पूजन भी हमने भारत सरकार के कैबिनेट मंत्री से करवा दिया है। अभी दो तीन दिन में मैं भाटापारा के अंदर में क्रिटिकल अस्पताल पचास बेड का, जिसका टेंडर भी हो गया, वर्क ऑर्डर भी हो गया, उसका भूमि पूजन हम कर देंगे। तो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर और एजुकेशन के अंदर में लगभग साठ स्कूलें जो है वो रायपुर लोकसभा के अंदर में आने वाले इसी साल के अंत तक के जो है वो मॉडल स्कूल के रूप में बन जाएगी, जिसमें हमारे बच्चों को फायदा होगा। कम समय में मैंने कोशिश किया कि मेरे लोकसभा के अंदर में अधिक योजनाएं आए और मैं लोकसभा के सभी भाइयों बहनों का धन्यवाद दूंगा कि आपने विश्वास करके मुझको सांसद बनाया।
मैंने आपकी सेवा करने का भरसक प्रयास किया है। कोविड कालखंड के अंदर में मात्र 27 दिन में हमने बलौदाबाजार के अंदर में 400 बेड का अस्पताल प्राइवेट पार्टनरशिप में जन भागीदारी के माध्यम से हमने बनाया, जो परमानेंट इंफ्रास्ट्रक्चर जहां पे हमने ऑक्सीजन प्लांट भी लगा दिया, उसका भी हमने उद्घाटन कर दिया आज से डेढ़ साल पहले। तो वो भी अगर आप राज्य सरकार से बात करके वहां भी एक अच्छा अस्पताल बने, इसकी कोशिश होगी। बलौदाबाजार, भाटापारा, रायपुर, हमारे अन्य जो ब्लॉक स्तर के जो अस्पताल है उन सबको भी हमने बजट के अंदर में शामिल कराया है। तो आने वाला जो समय है वो रायपुर लोकसभा के लिए बेहतर होगा। हमारी फास्ट ट्रेन है वंदे भारत यहाँ पे स्टॉपेज है, दुरंतो ट्रेन का स्टॉपेज कराया और आने वाले समय के अंदर में चार महीने के बाद जो है यहाँ पर सुपरफास्ट ट्रेनें जो है वो चलेगी और सभी स्टेशनों में जो है चाहे वो भाटापारा हो, चाहे तिल्दा हो, चाहे हथबंद हो, चाहे अन्य क्षेत्र हो, जहां पर लोकल ट्रेनें और ट्रेनें रुकती थी वो भी उसका क्रम भी जो है आने वाले समय में जारी हो जाएगा और सबको ट्रेन के माध्यम से सुविधा मिलेगी। मैं केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री जी और सभी मंत्रियों को धन्यवाद दूंगा कि सबका सहयोग मिला, जिसके कारण हमने इतने काम यहाँ पे चालू करवाए, स्वीकृत करवाए।
रायपुर संसदीय क्षेत्र में बड़ी संख्या में लोगों को केंद्रीय योजनाओं का लाभ पहुंचा है। आकाशवाणी समाचार ने इन योजनाओं के कुछ लाभार्थियों से बात की।
मैं हा सुमित्रा ध्रुव बोलत हूँ रायपुर से। मोला प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर मिले है। प्रधानमंत्री जी के मैं बहुत गाड़ा गाड़ा बधाई और शुभकामनाएं धन्यवाद देवत हूँ। हम गरीब मन के सोचे ओहा और हमन ला बिना घर के रहवत रहे हों, किराए में रहवत रहे हों, बहुत परेशानी झेले हों। ओकर बाद प्रधानमंत्री जी हम गरीब मन कर बर सोचे और हमन ला घर दिलाइस, ओकर बर धन्यवाद मोदी जी।
मैं लीला ध्रुव आरंग के ग्राम बोरडा से बोलत हूँ। पहली मैं चूल्हा में खाना पकात रहे हूँ। चूल्हा बर मोला लकड़ी बिने बर जाए पड़त रहिस हे, लेकिन हमर मोदी जी के कारण हमन ला उज्ज्वला गैस योजना में चूल्हा मिलिस, जेकर कारण मोला लकड़ी बिने बर नहीं जाना पड़े और बिना धुआं के मैं अपन घर में बैठ के खाना बना पाता हूँ। एकर बर मैं मोदी जी ला बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
मैं ग्राम सेमरा ले रमशीला बोलत हूँ। मोला प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा उज्ज्वला गैस मिले हे, ओखर से मोर तबीयत वबीयत आँखी वाँखी सब ठीक है। पहली चूल्हा में खाना बनाओ तो मोला बहुत तकलीफ होय। मोदी जी के बहुत बहुत धन्यवाद। मोदी जी बहुत अच्छा काम करे हे।
मैं रोशन, ग्राम सेमरा से बोलत हूँ। मोला प्रधानमंत्री जी द्वारा आयुष्मान कार्ड, जेमा स्वास्थ्य के लिए लाभ में बहुत फायदा होथे और ओकर मैं फायदा उठाए हूँ। जेमा स्वास्थ्य से संबंधित कोई भी समस्या जैसे आथे, वो प्रधानमंत्री जी द्वारा जो इलाज के लिए ओमा जो राशि अंतरित करे गए है, 5 लाख के तक के मतलब निःशुल्क इलाज जो होथे, वो मोला प्राप्त होए हे।
श्रोताओं, औद्योगिक दृष्टि से रायपुर संसदीय क्षेत्र में लोहा और सीमेंट उद्योग के साथ ही बड़ी संख्या में राइस मिल भी स्थापित हैं। पर्यटन की दृष्टि से देखें तो रायपुर लोकसभा संसदीय क्षेत्र में एशिया का मानव निर्मित सबसे बड़ा जंगल सफारी नवा रायपुर में स्थित है, जहां लोग पर्यटन के लिए आते हैं। वहीं चंदखुरी में स्थित मां कौशल्या देवी का मंदिर भगवान राम के ननिहाल के रूप में जाना जाता है। इसी तरह चंपारण में श्री महाप्रभु वल्लभाचार्य प्राकट्य मंदिर पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। यहीं पर चंपेश्वर महादेव के मंदिर के दर्शन के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। रायपुर से 40 किलोमीटर की दूरी पर स्थित आरंग में 11वीं और 12वीं सदी के जैन मंदिर भारदेव स्थापित है, जो ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। वहीं श्री सत्य साई संजीवनी अस्पताल नवा रायपुर में स्थित है, जहां पर बच्चों के हृदय से संबंधित बीमारियों का निःशुल्क इलाज किया जाता है और यहां विश्व भर से लोग आकर इस सुविधा का लाभ लेते हैं। नवा रायपुर में ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम भी बना है, जहां अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कई मैच खेले जाते हैं। तो श्रोताओं, इसी के साथ अब मैं आपसे विदा लेती हूं। 8 मार्च को हम पुनः मिलेंगे इसी समय इस कार्यक्रम की अगली कड़ी में एक अन्य संसदीय क्षेत्र में हुए विकास की ढेर सारी बातों और रोचक जानकारियों के साथ। श्रोताओं, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा, हमारे ईमेल भारत विकास डायरी रायपुर@gmail.com पर जरूर भेजें। इस कार्यक्रम को सुनने के लिए आप सभी का हार्दिक आभार। नमस्कार।